हाय एवरीवन, सो आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे मोशन इन वर्टिकल सर्कल। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि एक स्ट्रिंग है, ये एक स्ट्रिंग है और ये एक मेटेलिक बॉब, ठीक है, या एक छोटा बॉल है। ठीक है, इस बॉल को स्ट्रिंग के साथ ऐसे बाँध दिया है। ठीक है, और यहाँ पे हमने स्ट्रिंग को पकड़ा हुआ है और हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको ऐसे स्ट्रिंग को रोटेट कर रहे हैं। तो जो मेटेलिक बॉल है या मेटेलिक बॉब है वो ऐसे वर्टिकल सर्कल में घूम रहा है। ठीक है, तो इस मोशन को यहाँ पे हम लोग स्टडी करेंगे। तो देखिए, अब इस बॉब को अगर हमको ऊपर भेजना है तो इस पोजीशन में उसको एक वेलोसिटी देना पड़ेगा। ठीक है, अब ये बॉब जो मूव कर रहा है ये सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है। अब ये हमको मालूम है कि अगर एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है तो किसी भी पॉइंट में अगर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो जो वेलोसिटी होगा वो टेंजेंट के डायरेक्शन में होगा। ठीक है, तो पोजीशन ए, ये एक पोजीशन है ए पोजीशन और ये एक पोजीशन है बी। ठीक है, तो ए पोजीशन में उसका जो स्पीड है वो इस ये you mark किया है। ठीक है, तो वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है, उसका मैग्नीट्यूड you लिया है मैंने। ठीक है, तो ये स्पीड हो गया। सिमिलरली बी पोजीशन में फिर टेंजेंट ड्रॉ करेंगे इस डायरेक्शन में, तो ये उसका स्पीड हो गया वी। ठीक है, यहाँ यू है और इस पोजीशन में उसका स्पीड हो गया वी। ठीक है, और ये जो स्ट्रिंग है, ठीक है, स्ट्रिंग का लेंथ मान लेते हैं एल। ठीक है, ये स्ट्रिंग जो पूरा स्ट्रिंग है ओ से ए तक या ओ से बी तक, स्ट्रिंग का लेंथ है एल। ठीक है, अच्छा, अब ये बॉब जब पोजीशन ए से पोजीशन बी जाएगा, ठीक है, तो वो एक हाइट एक्वायर करेगा, इतना हाइट एक्वायर किया। ठीक है, तो ये जो हाइट है ए सी, ये हाइट मैंने लिया है एच। ठीक है, ए सी जो हाइट है जो बॉब ने गेन किया है after moving from A to B, it is equal to H. ठीक है, अच्छा, तो यहाँ पे ये जो ट्रायंगल है, एक राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे फॉर्म हो रहा है। ठीक है, ये राइट एंगल ट्रायंगल जो है यहाँ पे ये एंगल 90 डिग्री है। ठीक है, तो यहाँ पे अगर ये 90 डिग्री एंगल फॉर्म हो रहा है तो ये अगर राइट एंगल ट्रायंगल है तो इस ट्रायंगल में मतलब जब ये ए से बी में जाता है तो जो स्ट्रिंग है वो वर्टिकल के साथ, वर्टिकल डायरेक्शन के साथ थीटा एंगल फॉर्म कर रहा है। तो ये जो एंगल है ये थीटा एंगल है। अब ये जो लेंथ है ये तो एल है, ये थीटा है। ठीक है, मतलब ओ बी, यहाँ पे O B is equal to L. ठीक है, O B is equal to L. तो अगर हम लोग ट्राइंगल ओ सी बी को देखें, ठीक है, so what will be the value of cos theta, what will be value of cos theta? Cos theta will be equal to base by hypotenuse. ठीक है, तो बेस हो गया आपका ओ सी और हाइपोटेन्यूज हो गया आपका ओ बी।
ठीक है। So that is equal to O C by O B का लेंथ क्या है, स्ट्रिंग का लेंथ एल है, ठीक है। तो इसका मतलब ओ सी जो होगा वो क्या हो गया आपका L cos theta, O C equal to L cos theta. अब जो ये जो बॉब है इसने जो हाइट एक्वायर किया है वो हाइट कितना एक्वायर किया था, ए सी हाइट, क्योंकि जब वो ए से बी में गया है तो उसने ये हाइट एक्वायर किया है, ए सी हाइट। अब ए सी को हम लोगों ने लिया है एच, ठीक है। सो हम लोग एच को क्या लिख सकते हैं, एच को लिख सकते हैं O A minus O C, O A minus O C, ठीक है। ओ ए क्या है, O A length of the string है, सो वो कितना हो जाएगा, वो तो एल है, ठीक है। ओ सी क्या हो गया, एल कॉस थीटा हो गया, एल कॉस थीटा। तो इसका मतलब जो हाइट है, ठीक है, हाइट को मैं यहाँ लिख रहा हूँ H is equal to L one minus cos theta, one minus cos theta, ठीक है। तो ये हाइट का एक्सप्रेशन हो गया। अच्छा, अब थोड़ा हम लोग फोर्स को एनालाइज करते हैं, ठीक है। अब इस पोजीशन में जब बॉब है तो उसका जो वेट है एम जी, अगर बॉब का मास एम है तो उसका वेट जो है वो वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में ऐड करेगा, तो वो मैंने यहाँ पे एम जी लिखा है, ठीक है। अब ये जो लाइन है ये इसके साथ पैरेलल है, ठीक है। तो इसका मतलब ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल जो है यहाँ पे एंगल ये भी थीटा ही होगा, ठीक है। अब ये अगर एम जी है तो ठीक है, तो इसको हम लोग रिजॉल्व कर सकते हैं एम जी को। तो इस डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो एम जी कॉस थीटा हो गया, और इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट है इस डायरेक्शन में ये हो गया आपका एम जी साइन थीटा, ठीक है। तो जो रेडियल डायरेक्शन में फोर्स ऐड कर रहा है वो आउटवर्ड डायरेक्शन में कितना फोर्स ऐड कर रहा है, एम जी कॉस थीटा, और अंदर की तरफ अलोंग द स्ट्रिंग कौन सा फोर्स ऐड कर रहा है, टेंशन, ठीक है, टेंशन। तो अब जो नेट फोर्स है, नेट रेडियल फोर्स, वो तो अंदर की तरफ है, जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो तो अंदर की तरफ ऐड कर रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब along radial direction, along radial direction net force कितना होगा, नेट फोर्स होगा T minus M G cos theta is equal to M V square. Centripetal force का फॉर्मूला क्या था, सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला था M V square by R, ठीक है। अब यहाँ पे लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग ही रेडियस है, तो यहाँ पे M V square by L हो जाएगा, ठीक है, M V square by L. तो ये आपका फोर्स का इक्वेशन आ गया। नेक्स्ट अभी देखते हैं कंडीशन फॉर लूपिंग, ठीक है, कंडीशन फॉर लूपिंग।
कंडीशन फॉर लूपिंग मतलब ये जो पार्टिकल ऐसे घूम रहा है ना, ठीक है, यहाँ से ऐसे घूम रहा है, इसको अगर ये लूप कंप्लीट करना है, ठीक है, अगर लूप कंप्लीट करना है, जस्ट कंप्लीट करना है, ठीक है, तो जो ये हाईएस्ट पॉइंट है, हाईएस्ट पॉइंट में जो टेंशन है, ठीक है, अब जब ये ये बॉब यहाँ पहुँच जाएगा इस पोजीशन में, ठीक है, यहाँ पे जब बॉब पहुँच गया तो स्ट्रिंग ऐसे है, ठीक है, टेंशन इस डायरेक्शन में होगा। तो देखिए अगर टेंशन ज़ीरो हो गया तब तो ये गिर जाएगा, ठीक है, यहाँ पे टेंशन अगर ज़ीरो हो गया तो ये लूप कंप्लीट नहीं करेगा, यहाँ से नीचे गिर जाएगा, ठीक है। अगर इसको लूप कंप्लीट करना है तो यहाँ पे जो टेंशन है, टेंशन अंदर की तरफ होगा, radially inward, so tension should be slightly greater than और इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। अब tension should be greater than equal to zero, मतलब ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा होगा तो वो लूप कंप्लीट कर लेगा, ठीक है। अब जब ये हाईएस्ट पोजीशन में है, हाईएस्ट पोजीशन जो है, इस पोजीशन को अगर हम लोग डी मार्क कर रहे हैं, ठीक है, ए यहाँ पे था, बी यहाँ पे था, हाईएस्ट पोजीशन डी है, तो इस पोजीशन में थीटा का वैल्यू क्या होगा? थीटा हम लोग इस रेफरेंस लाइन के साथ ले रहे हैं, वर्टिकली डाउनवर्ड जो लाइन ड्रॉ किया है, तो थीटा अब ये ये कंप्लीट एंगल थीटा होगा, ठीक है, तो यहाँ पे कंप्लीट एंगल कितना होगा? 180 डिग्री होगा, तो मतलब यहाँ पे थीटा का वैल्यू कितना हो गया? 180 degree, theta is equal to 180 degree, ठीक है। अब हमारे पास टेंशन का इक्वेशन क्या था? हमारे पास टेंशन का इक्वेशन था T minus M G cos theta is equal to M V square by L, M V square by L, ठीक है। वो हम लोगों ने बी पोजीशन के लिए कैलकुलेट किया था, ठीक है। अब यही चीज़ हम लोग हाईएस्ट पोजीशन में अप्लाई करें तो देखिए अब टेंशन डी यहाँ पे डी में greater than equal to zero हो रहा है, मतलब हम लोग ऑलमोस्ट जीरो ले सकते हैं, ठीक है। तो टेंशन को मैंने जीरो ले लिया, minus M G, M G cos theta, theta यहाँ पे कितना है? थीटा वन एटी डिग्री है, so cos one eighty degree is equal to M V minimum, मतलब यहाँ पे एकदम मिनिमम वेलोसिटी होगा। इस वेलोसिटी से वो अगर यहाँ पे देखिए वेलोसिटी अगर जीरो हो गया तो वो तो नीचे गिर गया, ठीक है। हाईएस्ट पॉइंट में अगर वेलोसिटी जीरो हो गया वो तो नीचे हो गया, गिर गया। अगर वो लूप कंप्लीट कर रहा है, कंडीशन फॉर लूपिंग, तो यहाँ पे मतलब एक मिनिमम वेलोसिटी है और उसके वजह से वो आगे चला जा रहा है, तो वो वेलोसिटी मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, वी मिनिमम, ठीक है, V minimum divide by L, ठीक है। कॉस वन एटी कितना होता है, माइनस वन होता है, तो ये माइनस और ये माइनस तो कैंसिल हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। ये एम और एम कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, एम एम कैंसिल हो गया, तो वी मिनिमम इक्वल टू कितना आया, वी मिनिमम इक्वल टू आया स्क्वायर रूट ऑफ ये एल, यहाँ पे ये जो एल है ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो जी इंटू एल। तो मतलब हाईएस्ट पॉइंट में मिनिमम वेलोसिटी इतना होगा square root of G L, तो ये लूप कंप्लीट करेगा, ये लूप कंप्लीट करेगा, ठीक है। अब देखिए हाईएस्ट पॉइंट में जो वेलोसिटी है वो हमको मिला वी मिनिमम, is equal to square root of G L ठीक है? तो इस वेलोसिटी को एक्वायर करने के लिए लोएस्ट पॉइंट में हमको एक वेलोसिटी देना पड़ेगा, तभी तो वो हाईएस्ट पॉइंट तक पहुंचेगा। तो वो लोएस्ट पॉइंट में जो वेलोसिटी you है, उसका मिनिमम वेलोसिटी कंडीशन क्या होगा? मिनिमम वैल्यू मतलब ठीक है? तो हमारे पास इक्वेशन है v square minus u square is equal to twice A S ये वाला इक्वेशन हम लोग यूज़ करेंगे अभी, ठीक है? तो v minimum square minus u minimum square so is equal to two अब एक्सेलरेशन अब देखिए ये तो नीचे से ऊपर जा रहा है तो एक्सेलरेशन कितना होगा? माइनस जी क्योंकि नीचे से ऊपर जा रहा है तो रिटार्डेशन होगा। एस एस मतलब डिस्प्लेसमेंट अब ये जो पार्टिकल है पार्टिकल कहाँ से कहाँ गया? ए से गया डी में। कैसे गया? ऐसे गया अलॉन्ग द सर्कल ठीक है? तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? वो तो ये हो गया डिस्प्लेसमेंट अलॉन्ग द डायमीटर ये तो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है। अब यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना था? एल था। यहाँ से यहाँ तक का लेंथ कितना होगा? एल होगा। तो ये टोटल लेंथ कितना हो जाएगा? ट्वाइस एल तो डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? ये जो डिस्प्लेसमेंट है, ये कितना हो जाएगा? ट्वाइस एल ठीक है? वी मिनिमम का वैल्यू हमारे पास कितना था? Square root of G L square root of G L तो वी मिनिमम स्क्वायर मतलब ये हो गया G L minus U minimum square is equal to minus four G L ठीक है? तो ये इधर गया, ये इधर आ गया तो यू मिनिमम इक्वल टू कितना हो गया? Square root of five G L square root of five G L मतलब लोएस्ट पॉइंट में अगर इतना वेलोसिटी होगा, तभी हाईएस्ट पॉइंट में V minimum equal to square root of G L होगा। मतलब लोएस्ट पॉइंट में अगर velocity square root of five G L होगा, तब ये पार्टिकल लूप कंप्लीट करेगा। ठीक है? This is the minimum velocity at the lowest point अच्छा कंडीशन फॉर लूपिंग में लोएस्ट पोजीशन में टेंशन कितना है, वो देखते हैं। ठीक है? अब टेंशन का जो जनरल इक्वेशन था वो था क्या? T minus M G cos theta is equal to M V square by L ये टेंशन का जनरल इक्वेशन था। ठीक है? अब लोएस्ट पोजीशन में अगर देखें लोएस्ट पोजीशन ठीक है? लोएस्ट पोजीशन मतलब कौन सा पोजीशन पोजीशन ए ठीक है? पोजीशन ए तो ये हम लोग देख रहे हैं कंडीशन फॉर लूपिंग का अप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे। कंडीशन फॉर लूपिंग में वी जो है वो मतलब यू मिनिमम है लोएस्ट पोजीशन में वेलोसिटी वी जो है वो जिस पोजीशन में आप टेंशन कैलकुलेट कर रहे हैं उस पोजीशन का वेलोसिटी है, ठीक है? ये जो वी है। अच्छा अब tension at lowest position. तो थीटा का वैल्यू, ये जो थीटा है, ठीक है, ये थीटा लोएस्ट पोजीशन में कितना होगा, थीटा will be zero, ठीक है। So T minus M G cos zero degree is equal to M by L. Lowest position में मिनिमम वेलोसिटी कितना आ रहा था, square root of five G L, तो उसका स्क्वायर मतलब फाइव जी एल, ठीक है। ये एल और ये एल कैंसिल हो गया, तो ये हो गया फाइव एम जी, इधर हो गया एम जी, मतलब टी इक्वल टू कितना हो जाएगा, six M G. So this is the value of tension at the lowest position for looping, looping condition के लिए हम लोगों ने निकाला है, ठीक है। अच्छा, टेंशन का हमारे पास जो जनरल इक्वेशन था वो था T minus M G cos theta is equal to M V square by L, ठीक है। मतलब वो हम लोगों ने टेंशन कैलकुलेट किया था एट बी, मतलब ये जो इक्वेशन लिखा था, ये इक्वेशन जो लिखा है ये लिखा है इस पोजीशन के लिए, बी पोजीशन के लिए। मतलब टी आपका रेडियली इनवर्ड है, M G cos theta radially outward है, नेट फोर्स जो सेंट्रीपिटल फोर्स है वो तो रेडियली इनवर्ड एक्ट कर रहा है, तो T minus M G cos theta equal to M V square by L हो गया था, ठीक है। अच्छा, अब इस इक्वेशन में मतलब अगर हमको वी मालूम है तब हम लोग इस इक्वेशन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर यू दिया हुआ है और फिर टेंशन किसी दूसरे पोजीशन में कैलकुलेट करना है तब क्या करेंगे, ठीक है। सो उसके लिए आप लोग एक और एक जनरल इक्वेशन निकालते हैं, ठीक है। अब ये जो इक्वेशन है इसको मैं लिख सकता हूँ T is equal to M G cos theta plus V square by L, ठीक है। ये इक्वेशन को मैंने थोड़ा रीअरेंज कर लिया है, ठीक है। टेंशन एक साइड आ गया, बाकी सारे टर्म्स दूसरे साइड लेके गया, ठीक है। अब ये जो वी है और यू, यू इनके बीच में क्या रिलेशन है? इनके बीच में रिलेशन है v square minus U square is equal to two minus G into H, ठीक है। मतलब ये जो पार्टिकल है या ये बॉब है, ये जब ए से बी गया है, ठीक है, तो ए पोजीशन में उसका इनिशियल वेलोसिटी you था, ठीक है, बी पोजीशन में उसका वेलोसिटी we था। ए से जब बी गया था तो रिटार्डेशन हुआ था, इसलिए माइनस जी लिखा है। ए से जब बी गया था तो ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो तो ये हुआ है, है कि नहीं। ए से बी जब गया है तो डिस्प्लेसमेंट तो हम लोग ए सी कैलकुलेट करेंगे, तो ए सी क्या है, वो एच था, तो यहाँ पे एच लिख दिया, ठीक है। अच्छा, तो अच्छा एच का वैल्यू क्या था? एच का वैल्यू मैंने स्टार्टिंग में लिखा था ना, एच का value H is equal to L one minus cos theta, ये एच का वैल्यू था, ठीक है। तो यहाँ पे इस एच को यहाँ पे अगर सब्सटीट्यूट करेंगे, ठीक है, तो v को इन टर्म्स ऑफ u क्या लिख सकते हैं? V को लिख सकते हैं v is equal to square root of U square minus two G L one minus cos theta, one minus cos theta. तो ये वी का वैल्यू आ गया, मतलब v in terms of u आ गया, ठीक है। तो हमारे पास जो ये v था, इस v को हम लोग रिप्लेस कर सकते हैं इस v से, ठीक है। सो टेंशन का इक्वेशन क्या होगा वो देख लेते हैं। टेंशन हमारा हो जाएगा T is equal to M G cos theta, G cos theta plus, अब वी स्क्वायर को रिप्लेस कर रहे हैं तो U square minus two G L one minus cos theta divide by L, ये आ गया टेंशन का, ठीक है। तो इसके टर्म्स को थोड़ा सा अगर रीअरेंज करें ना तो टेंशन हमारे पास आएगा टी, ठीक है, इसको मैं थोड़ा रेड कलर से लिखता हूँ, मतलब ये फाइनल एक्सप्रेशन है, ये आप लोग थोड़ा रीअरेंज करके देखिए। टी इक्वल टू आएगा आपका M by L U square minus G L two minus three cos theta, two minus three cos theta. तो ये हो गया आपका टेंशन का जनरल एक्सप्रेशन, ठीक है। इस फॉर्मूला को यूज़ करके हम लोग टेंशन किसी भी पोजीशन में निकाल सकते हैं, किसी भी पोजीशन में निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखिए जैसे एट ए देखिए, अब यहाँ पे जो सर्कल है पार्टिकल मतलब वर्टिकल सर्कल पे घूम रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग तीन चार पोजीशन ले रहे हैं, एक लोएस्ट पोजीशन ए हो गया, फिर ये सी हो गया, यहाँ पे बी हो गया, ये डी हो गया, ठीक है। तो हर पोजीशन पर टेंशन का वैल्यू देखेंगे हम लोग। तो अगर ए में देखें, ए में, ए पोजीशन में टेंशन एट ए, ठीक है, तो tension at A M by L हो गया, U square minus G L two minus three, theta का वैल्यू यहाँ पे क्या होगा, लोएस्ट पोजीशन में थीटा का वैल्यू जीरो होगा, सो कॉस जीरो वन होता है, तो टू माइनस थ्री, ठीक है। सो टू माइनस थ्री हो गया माइनस वन, तो ये सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आएगा, T A is equal to M U square by L, M U square by L plus ये हो जाएगा M G plus M G. अच्छा, अब पार्टिकल जो है वो ए से सी पहुंच गया, ठीक है, तो सी पोजीशन में टेंशन क्या होगा, सी पोजीशन में tension, tension at C is equal to, अब सी पोजीशन में देखिए, सी पोजीशन में थीटा एंगल कितना होगा, थीटा एंगल हो जाएगा 90 डिग्री, तो मतलब कॉस 90, ये टर्म तो जीरो हो गया, ठीक है। तो हमारे पास टी सी इक्वल टू कितना हो जाएगा, M U square by L minus two M G, minus two M G, ठीक है। अब ये सी के बाद पार्टिकल कहाँ पहुँच गया, बी में पहुँच गया, ठीक है। तो जब बी में पहुँचेगा तो ये जो थीटा एंगल होगा, थीटा एंगल ये लेना पड़ेगा, ये एंगल कितना, ये कॉस थीटा का वैल्यू कितना हो जाएगा, थीटा का वैल्यू 180 डिग्री होगा तो कॉस थीटा हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। सो बी पोजीशन में टेंशन कितना होगा, बी पोजीशन में tension, tension at B it will be equal to M U square by L, M U square by L minus five M G, minus five M G, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं कि टेंशन ए में सबसे ज़्यादा है, ठीक है, फिर सी में, फिर बी में, ठीक है। सबसे कम टेंशन कहाँ पे है, बी में है, ठीक है। और ये जो टेंशन का डिफरेंस है, देखिए इन दोनों का डिफरेंस कितना है, इन दोनों का डिफरेंस है थ्री एम जी, ठीक है। इन दोनों का डिफरेंस कितना है, थ्री एम जी, ठीक है। मतलब इस पोजीशन और इस पोजीशन में टेंशन का डिफरेंस कितना है, यहाँ से ए से जब सी में जाएगा तो tension decrease, decreases by three M G, C से बी में जाएगा फिर टेंशन और डिक्रीज हो गया, कितना डिक्रीज हो गया, थ्री एम जी, ठीक है। सबसे ज़्यादा टेंशन कहाँ पे होगा, ए में, ठीक है, उससे कम कहाँ पे होगा, सी में, उससे कम कहाँ पे होगा, बी में, ठीक है। तो जैसे जैसे जो बॉडी है वो वर्टिकल सर्कल में ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, नीचे से ऊपर की तरफ जब जा रहा है तो उसका टेंशन डिक्रीज हो रहा है।